HRD Center द्वारा 28 फर्वरी से 1 मार्च 2019 तक अपने दूसरे सैटलाइट लैब DCS Testing Lab में Basics of Emerson Delta V DCS System पर पहला कारिकरम आयो जित किया इस Lab में Emerson, ABB, Siemens और वेल के DCS System उपलब्ध है 28 फर्वरी को इस कारिकरम का उदखाटन GMP Industry के विया राजो ने किया इनके लावा इस आउसर पर GM Automation स्री संजीव कुमार, DJM इंचाज Instrumentation and Automation स्री SR10 भी पस्तित थे इस कारिकरम का उदखेश प्रतिभागयों को Emerson Delta V DCS System के नियंत्रन HMI संगसोधन और समस्य निवारन पर जानकारी देना था इस प्रजिक्शन में Instrumentation, C&A, Utilities, Oxygen Plant से 7 Executives तथ 11 Non-Executives ने हिस्टाल लिया था पहले दिन के प्रजिक्शन में इहने थियोरी क्लासेस करवाई गए एवं दूसरे दिन Emerson DCS Panel तथा Workstation पर Hands-On Training दिये गए इस दिन Instrumentation विभाग के अधिकारी मैनेजर स्ट्री SP4 असिया, डेप्टी मैनेजर स्ट्री सेलेश कुमार, एवं स्ट्री अंकूर मलहत्रा तथा Assistance मैनेजर स्ट्री अंकूर दत्ता फैकल्टी के रूप में उपस्थित थे वहें एक मार्च को इस प्रस्रीक्षन के वैलेडिक्षन शेसन के दौरान GM Automation से संजीव कुमार ने कहा, किसी भी बड़ी सफलता के लिए कड़ी मैनत करना आविशक है, इसके लिए किसी भी तत्य को बारेकी से समझना जरूरी है, इसके अलावा उन्होंने इस कारिक्रम के आयोजन के लिए HRD विभाकी प्रसंकता की। है. झाल झाल झाल